तैयारी जितनी मजबूत होती है सफलता उतनी ही भरपूर मिलती है। तैयारी जितनी मजबूत होती है सफलता उतनी ही भरपूर मिलती है। Hello everyone, welcome to channel Hpgk wale। आज की वीडियो में हम करने वाले हैं Hpgk question answer series part 10। अभी तक चैनल पर 9 पार्ट इस सीरीज़ के अपलोड हो चुके हैं। आज हम part-10 करेंगे और इसका टॉपिक है हिमाचल प्रदेश की घाटियाँ, वैलीज ऑफ एचपी। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम देख लेते हैं मीनिंग क्या होता है वैली का, यानी कि घाटियों का अर्थ क्या होता है। आप इस पिक्चर में देख पा रहे होंगे, इस पिक्चर में दो पहाड़ियाँ आपको दिख रही हैं और इन दो पहाड़ियों के बीच में एक नदी बह रही है। इस तरह की पिक्चर जब भी आपको देखने को मिलती हैं, इसी तरह के दृश्यों को हम बोलते हैं घाटी या घाटियाँ। तो अब चलते हैं question answer स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, हिमाचल प्रदेश में किसे देवताओं की घाटी कहा जाता है? आंसर कुल्लू घाटी। क्वेश्चन 2, कांगड़ा और कुल्लू घाटियाँ किस नदी द्वारा निर्मित हुई है? आंसर ब्यास नदी। क्वेश्चन 3, किस घाटी को वीरभूमि कहा जाता है? आंसर कांगड़ा घाटी। क्वेश्चन 4, सोलन घाटी किस जिले में स्थित है? आंसर कुल्लू। क्वेश्चन 5, धाविन और चौंतो घाटी किस जिले में स्थित है? आंसर बिलासपुर जिले में। इसी के साथ बढ़ते हैं अगली स्लाइड में। क्वेश्चन नंबर 6, मूलगन घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? आंसर किन्नौर। क्वेश्चन 7, पिन घाटी कहाँ स्थित है? आंसर स्पीति। क्वेश्चन 8, किन्नौर जिले की सबसे सुंदर घाटी का क्या नाम है? आंसर सांगला घाटी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किन्नौर जिले की सबसे सुंदर घाटी सांगला घाटी है। क्वेश्चन 9, पतन घाटी किस जिले में स्थित है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सो इसका आंसर है लाहौल स्पीति। पतन घाटी या फिर पटन घाटी कई बार लिखा हो सकता है, तो लाहौल स्पीति में स्थित है। बंदर घाटी कहाँ पर है? आंसर चंबा में। अब नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं क्वेश्चन नंबर 11, कामरू गांव किस घाटी में स्थित है? आंसर सांगला घाटी, जो कि किन्नौर की सबसे सुंदर घाटी है। क्वेश्चन 12, यूल घाटी किस जिले में स्थित है? आंसर किन्नौर। क्वेश्चन 13, रूपिन घाटी किस जिले में स्थित है? आंसर किन्नौर। क्वेश्चन 14, दून और स्प्रून घाटी दो घाटियां हैं, कौन से जिले में स्थित है? आंसर सोलन। क्वेश्चन 15, पांगी घाटी कितनी ऊंचाई पर स्थित है या अवस्थित है? आंसर 14,528 फीट। और पांगी घाटी कहाँ पर है? डिस्ट्रिक्ट चंबा में, चंबा जिले में। अब बात करते हैं नेक्स्ट स्लाइड में क्वेश्चन 16 के साथ। हंगरंग घाटी किस जिले में स्थित है?
आंसर किन्नौर। क्वेश्चन सेवनटीन, कुनिहार घाटी कहाँ से शुरू होती है? आंसर कुन्नी खड्ड से। ट्रिक इजीली कर सकते हो क्वेश्चन को, कुनिहार घाटी और कुन्नी खड्ड से शुरू होती है। क्वेश्चन एटीन, खिब्बर गांव या फिर किब्बर गांव किस घाटी में स्थित है? आंसर काजा। क्वेश्चन नाइनटीन, प्रदेश की चंबा घाटी को और किस नाम से जाना जाता है? आंसर रावी घाटी। या रावी घाटी को किस नाम से जाना जाता है? चंबा घाटी से। ऐसा क्वेश्चन बन सकता है। क्वेश्चन ट्वेंटी, हिमाचल प्रदेश की सबसे उपजाऊ घाटी कौन सी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको आपको याद करना ही पड़ेगा और ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसका आंसर है बल घाटी। और बल घाटी किस जिले में है? डिस्ट्रिक्ट मंडी में है। अब बात करते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। क्वेश्चन ट्वेंटी वन, किस घाटी को वीरभूमि कहा जाता है? आंसर कांगड़ा घाटी। क्वेश्चन ट्वेंटी टू, हिमाचल प्रदेश की कुल्लू घाटी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? आंसर देव घाटी। या देवताओं की घाटी को क्या कहते हैं? कुल्लू घाटी कहते हैं। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री, प्रदेश के शिवालिक घाटी में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? आंसर पथरीली चिकनी मिट्टी। ना क्वेश्चन ट्वेंटी फोर, मंडी की बला घाटी किस पहाड़ी क्षेत्र में आती है? आंसर निम्न पहाड़ी मिट्टी क्षेत्र में। ना बात करते हैं क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव की। उन्नीस सौ बासठ में भारत जर्मन संयुक्त कृषि चंगर परियोजना हिमाचल प्रदेश की किस घाटी में चलाई गई थी? ये क्वेश्चन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है और इसका आंसर है बल घाटी। बल घाटी हिमाचल प्रदेश की सबसे उपजाऊ घाटी है और इसी घाटी में उन्नीस सौ बासठ में भारत जर्मन संयुक्त कृषि चंगर परियोजना चलाई गई थी। तो इस क्वेश्चन का ध्यान रखिएगा, बल घाटी डिस्ट्रिक्ट मंडी में, जिला मंडी में स्थित है। अब बात करते हैं अगली स्लाइड में क्वेश्चन 26 के साथ। क्वेश्चन 26 कहता है हिमाचल प्रदेश की पब्बर घाटी को किस नाम से जाना जाता है? आंसर रोहड़ू घाटी। और ये रोहड़ू घाटी कहाँ पर है? शिमला जिले में स्थित है। या पब्बर घाटी कहाँ पर है? शिमला जिले में स्थित है। दोनों तरीके से आपका क्वेश्चन ठीक रहेगा। क्वेश्चन 27, हिमाचल प्रदेश की किस घाटी में अल्पाइन प्रकार के वृक्ष पाए जाते हैं या अल्पाइन प्रकार के पेड़ पाए जाते हैं? आंसर स्पीति घाटी। क्वेश्चन 28, सोलन घाटी किस जिले में स्थित है? यह आपको लग रहा होगा थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन है, बट यहाँ पे ध्यान रखना सोलन घाटी आता है या फिर कई बार सोलांग, एक्चुअल में ये सोलांग घाटी है। तो कई बार क्या होता है कि सोलांग की जगह सोलन लिख लेते हैं। तो सोलन घाटी कहाँ पर है? कुल्लू जिले में है। तो ये सोलन नहीं है एग्जैक्टली, एग्जैक्टली ये सोलांग है। तो सोलांग घाटी कुल्लू जिले में स्थित है। क्वेश्चन 29, चुरा घाटी किस जिले में स्थित है? आंसर चंबा।
क्वेश्चन थर्टी, स्वां घाटी या जसवां दून घाटी कहाँ पर है? आंसर ऊना में। ना बात करते हैं अगली स्लाइड में क्वेश्चन थर्टी वन, क्यारदादून घाटी किस जिले में है? आंसर सिरमौर। क्वेश्चन थर्टी टू, सपूरन घाटी किस जिले में है? आंसर सोलन में। क्वेश्चन थर्टी थ्री, गंबर घाटी कहाँ स्थित है? आंसर सोलन में। क्वेश्चन थर्टी फोर, प्रदेश के शिवालिक घाटी में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? आंसर पथरीली चिकनी मिट्टी। क्वेश्चन थर्टी फाइव, चुरा घाटी किस जिले में स्थित है? आंसर चंबा। ना बात करते हैं अब इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है और सीखते रहो बढ़ते रहो Hpgk के साथ। और अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो, कुछ भी आपको अच्छे से जानकारी पता चली हो, तो चैनल को अभी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। इससे आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा और आप इसी तरह से Hpgk से जुड़ते रहो। And thanks for watching.